नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों का स्वागत करते हैं। मेरे प्रिय मसीह भाइयों बहनों, आज के इस समय में जितने भी भाई बहन माता पिताएँ बहुत सारे दुखों में हैं, समस्याओं में हैं, तो आज के इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी समस्याएँ, आपके सारे दुख दूर हो जाएँगे, क्योंकि प्रभु आज के इस वीडियो को देखने के बाद आपको आशीष और आप पर दया करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और प्रभु के वचन को देखते हैं। दोस्तों, भजन संहिता चौंतीस के उन्नीस में लिखा है कि प्रभु दुखियों से दूर नहीं है, जिसका मन टूट गया है प्रभु उन्हें संभालता है। तो हाँ मेरे प्रियो, अगर आज आप भी बहुत तरह की समस्याओं में हैं, बहुत दिनों से बीमार हैं, बहुत कर्जे में हैं, बहुत सारी तकलीफें में हैं, तो दोस्तों आप लोग निराश मत होइए, क्योंकि प्रभु का वचन कहता है प्रभु दुखियों से दूर नहीं है, जिसका मन टूट गया है प्रभु उन्हें संभालता है। हाँ मेरे दोस्तों, अगर आप भी, आपका मन भी टूट गया है, आप भी निराश हो गए हैं, हताश हो गए हैं, बहुत कोशिश किए लेकिन फिर भी आप उन सारी समस्याओं से निकल नहीं पा रहे हैं, तो दोस्तों आप लोग टेंशन मत लीजिए, क्योंकि यहोवा परमेश्वर जीवित है और वो सबों पर दया करता है। हाँ मेरे प्रियो, अगर आप भी दुखी में हैं तो प्रभु आपको संभालेगा और आपको उठाएगा। आप लोग हिम्मत मत हारिए। मेरे दोस्तों, अगर आप दुखी में हैं तो आप लोग प्रार्थना कीजिए, क्योंकि परमेश्वर कहता है कि दुख के समय तुम मुझे पुकार, मैं तेरी सुनूँगा। तो मेरे दोस्तों, अगर आज हमारे ऊपर कोई भी दुख या समस्या आती है या है मेरे ऊपर, तो हम लोगों को रोने से अच्छा कहीं है कि हम प्रभु से प्रार्थना करें, प्रभु को पुकारें। अगर आज आपके जीवन में कोई दुख या समस्याएँ हैं तो हमको निराश नहीं होना है, हमको प्रभु को पुकारना है। प्रभु हमारी प्रार्थनाओं को सुनेगा और वो हमें ज़रूर इन सारी समस्याओं से बाहर करेगा। तो मेरे दोस्तों, आज से ही अगर आपके ऊपर कोई समस्याएँ हैं, दुख है, तकलीफ है, तो उन्हें पुकारिए, क्योंकि प्रभु के वचन में लिखा है, प्रभु का वचन कभी झूठा नहीं हो सकता, क्योंकि प्रभु अपने वचन को, अपने हर एक वचन को पूरा करते हैं। क्योंकि प्रभु अपने वचनों में बोलते हैं कि आकाश और पृथ्वी भले ही टल जाए, लेकिन मेरा वचन अटल है। तो हाँ मेरे दोस्तों, प्रभु का वचन जो है अटल है। अगर हम उसके वचनों के द्वारा प्रार्थना करें, प्रभु आपके जीवन में अपने वचनों के द्वारा क्या कहते हैं, आइए देखते हैं। प्रभु क्या कहते हैं। प्रभु कहते हैं, याकूब अध्याय पाँच आयत नंबर तेरह में कहते हैं, यदि तुम में कोई दुखी हो तो वह प्रार्थना करे, यदि कोई आनंदित हो तो वह प्रभु की स्तुति और भजन गाए। तो दोस्तों प्रभु क्या कहता है कि यदि तुम में कोई दुखी हो तो वह प्रार्थना करे। अगर दोस्तों आज के इस समय में आप पे कोई दुख या समस्याएँ हैं तो आप प्रार्थना करें, आपकी सारी समस्याएँ, आपकी सारी प्रॉब्लम प्रभु यीशु सुनेंगे और उनको दूर करेंगे। मैं विश्वास करता हूँ कि आप लोग अपनी समस्याओं के लिए ज़रूर प्रार्थना करेंगे, क्योंकि प्रभु का वचन में लिखा है कि तू जो मांगेगा मैं तुम्हें वही प्रदान करूँगा। तो हाँ मेरे दोस्तों, आप लोग विश्वास करें, प्रभु आपकी सारी समस्याओं को, आपकी सारे दुखों को दूर करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को LIKE करिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। अगर कोई भी प्रार्थना या निवेदन हो तो हमें COMMENT में ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आपके लिए प्रार्थना करें और प्रभु आपकी सारी समस्याओं को दूर कर दें। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम आपको अगले नए वीडियो में मिलेंगे प्रभु के एक नए वचन और नए कलाम के साथ। धन्यवाद। सबको जय मसीह।